Hey guys, this is Ashwani and welcome back. हमने recursion की पिछली video में देखा कि recursion काम कैसे करता है जब हमारा स्टैक बिल्ड हो रहा होता है। तो हमारा आउटपुट आया था five four three two one, है ना। और हमने डिस्कस किया था कि दो तरीके होते हैं स्टैक मतलब recursion के काम करने के, कि जब स्टैक बिल्ड हो रहा होता है और दूसरा जब स्टैक फॉल हो रहा होता है। तो हमने पहले एग्जांपल में देख लिया, मतलब पहली video में देख लिया कि हमारा recursion कैसे काम करेगा कि जब स्टैक बिल्ड हो रहा होगा। तो इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि स्टैक फॉल हो रहा होता है तो हम recursion को कैसे ट्रीट करते हैं, मतलब recursion कैसे काम करता है। तो चलो पहले वर्किंग समझते हैं कि भाई कैसे काम हो रहा होगा, फिर हम इस पे एक एग्जांपल देखेंगे ताकि एक अच्छे से क्लियर हो सके। ठीक है, तो वर्किंग समझते हैं। देखो, अगर मेरा स्टैक फॉल हो रहा है तो ऑब्वियस ही बात है कि पहले से जेवीएम या कंपाइलर जो भी तुम कह लो एक स्टैक बना के रखा होगा और जेवीएम को पता होगा कि भाई मेन मेथड रिस्पॉन्सिबल है प्रोग्राम को चलाने के लिए, यहाँ से एग्जीक्यूशन होता है मेरा। तो एक एक्टिवेशन रिकॉर्ड यहाँ का हो रखा होगा। अब एक मेथड ले लेता हूँ मैं जिसका नाम है प्रिंट नंबर, ठीक है, और ये इंटीजर वैल्यू ले रहा है भाई। अब इस मेथड को मैं पी लिख देता हूँ यहाँ पे, एक्टिवेशन रिकॉर्ड में पूरा लिखूंगा तो नहीं आएगा इधर, ठीक है। तो इस पी मेथड, मेन मेथड ने पी मेथड को कॉल किया। अब जब भी कंपाइलर एक्टिवेशन रिकॉर्ड स्टोर करता है तो उस मेथड की इंफॉर्मेशन होती है और यहाँ कुछ इंफॉर्मेशन होती है कि मुझे वापस लौट के किस लाइन पे जाना है। ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ पहली video में, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अगर नहीं है तो जाके देख लो, वो हेल्प करेगा। ठीक है, अब यहाँ से वो एक्टिवेशन रिकॉर्ड इंसर्ट करता जाएगा जब तक कि उसको बेस कंडीशन नहीं मिलेगी। तो ऐसे हो रखा होगा, पहले से एक स्टैक बन रहा होगा, है ना। I hope ये पता है कि स्टैक कैसे बनता है। अब हमारा काम क्या है कि recursion मेरे को देखना है ये वाला पॉइंट कि जब मेरा ये स्टैक फॉल हो रहा होगा। I hope you are getting it. तो समझो कि यहाँ पे मुझे बेस कंडीशन मिल गई कि मेरी जो एन की वैल्यू है वो मैंने इक्वल इक्वल्स टू जीरो पे लिखा है कि जैसे ही तुम जीरो हो जाओ ना तो मेरे को रिटर्न हो जाना चाहिए। अब वॉइड फंक्शन का रिटर्न टाइप है इसलिए मैंने कुछ भी वैल्यू रिटर्न नहीं किया। अब रिटर्न होगा तो ये वापसी यहाँ आएगा, ठीक है। अब इसके पास यहाँ पे इसको पता है कि मुझे लौट के कौन से पे जाना है। ये वाले जो मैं डॉट लगा रहा हूँ यहाँ पे, ये इसका मतलब है कि कंपाइलर के पास कुछ ना कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं कि मुझे लौट के कहाँ जाना है। यानी कि रिटर्न का क्या मतलब है कि भाई तुम्हारा काम पूरा हो चुका है, जिसने तुम्हें कॉल किया है ना अपने कॉलर के पास चले जाओ, मतलब कहाँ से तुम कॉल हुए उसकी नेक्स्ट लाइन एग्जीक्यूट होगी। अगर नेक्स्ट लाइन नहीं होगी तो फिर प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा, यानी फंक्शन टर्मिनेट हो जाएगा। अब यहाँ पे आए तो यहाँ से बाद में यहाँ गए, अब यहाँ से हम यहाँ गए, ठीक है, अब यहाँ से, यहाँ से मेरा प्रोग्राम नॉर्मली, अब नॉर्मली जैसे भी एक्सेप्शन नहीं आएगी तो अब नॉर्मली, अगर एक्सेप्शन नहीं होगी तो नॉर्मली टर्मिनेट हो जाएगा और जो मैंने आउटपुट लगाना था वो मेरा आउटपुट आ जाएगा। अब मुझे काम क्या करना है यहाँ पे, मतलब काम कब करना है, मेन क्वेश्चन आता है काम कब करना है। तो यहाँ पे देख रहे होगे कि अगर पहले स्टेप के बाद अगर मैं देखूँ तो मेरी स्टैक क्या बनेगी, कि यहाँ से अगर, अगर ये वाला स्टैक पूरा खाली हो गया होगा, ये वाला कॉर्नर अगर इसको मैप करो यहाँ पे तो ये खाली हो गया होगा, इसमें कुछ नहीं होगा, है ना। और इसमें यहाँ पे इसको मैप करते हैं तो पी एक एक्टिवेशन रिकॉर्ड पड़ा होगा, इसको मैप करते हैं तो एक पी पड़ा होगा, इसको मैप करते हैं तो फिर पी पड़ा होगा, और इसको मैप करते हैं मेन। ऐसे ही हर एक एक्टिवेशन रिकॉर्ड जब फॉल होगा तो अब ये हट जाएगा, फिर ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, फिर मेन भी हट जाएगा, जेवीएम इसको भी हटा देगा। अब फिर जब सारे एक्टिवेशन रिकॉर्ड हो जाएंगे तो प्रोग्राम टर्मिनेट होगा, तो ये स्टैक मेमोरी भी हट जाएगी, मतलब डिस्ट्रॉय हो जाएगी, है ना, क्योंकि प्रोग्राम ही नहीं बचा। तो अपने को काम कब करना है कि जब ये मेरे रिकॉर्ड जब हो रहे हैं या फॉल हो रहे हैं तब मुझे काम करना है। तो इसका मतलब होता है Stack Is Falling. अब देख लेते हैं कि भाई एक्चुअल में इसका मतलब क्या है कोडिंग प्रैक्टिस में, ठीक है जी। चलो तो चलते हैं हम अपनी इंटेलिजे पे और देखते हैं। अब मेरा जो आउटपुट है, मुझे जो प्रिंट करवाना है, मुझे प्रिंट करवाना है five four like one two three four five, ठीक है। यहाँ पे five four three two one print करवा लिया था मैंने, मुझे one two three four five print करवाना है। तो चलो मैं लिखता हूँ एक नया मेथड और फिर देखते हैं कैसे करवाते हैं। तो चलो प्राइवेट स्टैटिक वॉइड और प्रिंट नंबर, ठीक है, और ये लेगा इंटीजर। अब पहले मुझे काम क्या करना है, एस आउट, मुझे काम करना है नंबर प्रिंट करवाना है मुझे, ठीक है। अब वो मुझे प्रिंट कब करवाना है, जब मेरा स्टेप पूरा फॉल हो जाए। तो इसके ऊपर ही मैं कॉल करवाऊंगा कि भाई तुम सारा सब कुछ कॉल करवा लो अपने आप को, ठीक है, एन माइनस वन तक जब भी कॉल करवाओ तो एक माइनस हो जाना चाहिए। अब ये इन्फानाइट लूप तक चला जाएगा, इसलिए मैं इसमें लगा दूंगा बेस कंडीशन कि भाई जब भी ज़ीरो हो ना तो रिटर्न कर दो। अब ये तो पता ही होगा ये हम क्या कर रहे हैं, हमने पहली वीडियो में डिस्कस कर लिया। अब देखो ये खुद को कॉल करता जाएगा, खुद को मैं एक बार इसको रन कर देता हूँ, फिर मैं इसको डीबग करके दिखाता हूँ, ठीक है। पहले रन करने से पहले मैं इसको कमेंट कर देता हूँ ताकि दोनों आउटपुट ना आए, और यहाँ से दूसरे वाले को कॉल कर लेते हैं और इसमें पाँच डाल देते हैं, ठीक है। चलो जी, अब इसका आउटपुट के, अच्छा मैंने कुछ गलत प्रिंट करवा दिया, मैंने ये वाला फंक्शन कॉल करवाना था और उस फंक्शन को कॉल करवा दिया है। अब करवाते हैं कॉल और देखते हैं आउटपुट क्या आता है, वन टू थ्री फोर फाइव। अब ये आउटपुट आ कैसे रहा है, चलो ठीक है डीबग करते हैं इसको एक बार और देखते हैं स्टैक कैसे बिल्ड हो रहा है, फॉल कैसे हो रहा है। डीबग लगाया अब देखो प्रोग्राम यहाँ पे रुक गया है n इक्वल्स टू फाइव पे, ठीक है। मैं नेक्स्ट लाइन पे चलता हूँ, ये खुद को कॉल करेगा और स्टैक यहाँ पे इधर ये वाली एंट्री देखना, एक एक स्टैक बनता जाएगा। पहले यहाँ पे n की वैल्यू फाइव थी, अब यहाँ पे n की वैल्यू फोर होगी। फिर से डिबग पे चलते हैं, n की वैल्यू थ्री है, अब n की वैल्यू टू हो जाएगी, कॉल करता जाएगा। अब देखो अभी कोई काम नहीं कर रहा हूँ मैं, कुछ भी प्रिंट नहीं कर रहा हूँ ना, मैं कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर रहा हूँ। अब जैसे जीरो आया, रिटर्न। अब यहाँ कंपाइलर को पता था इससे नेक्स्ट लाइन मेरे को एग्जीक्यूट करनी है, इसलिए यहाँ पे आके रुका, ठीक है, यहाँ पे आके रुका। अब जैसे जैसे मैं नेक्स्ट करूंगा ये इसी लाइन को बार बार एग्जीक्यूट करेगा, देखो, और यहाँ पे मेरा कंसोल पे आउटपुट भी आ रहा होगा one two three four five, done, और वापस आ गया हम। अब ये प्रोग्राम टर्मिनेट हो गया और स्टैक भी यहाँ से टर्मिनेट हो गया, है ना। ये था हमारा एक एग्जाम्पल कि मैं कैसे काम करूंगा कि जब मेरा जो स्टैक है वो फॉल हो रहा होगा। आई होप ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट डाउन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो में recursion की, ठीक है। तब तक की bye bye and happy new year.